हाँ तो यूट्यूबर जैसे ही आप लोग yt studio application को ओपन करते हैं तो आप लोगों को तीसरा सेटिंग मिलता है Latest published content. अब इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पे आप लोगों को 3 वीडियो देखने को मिल रहा है। ये जो 3 वीडियो ये किस चीज को सिग्निफाई कर रहा है और इस 3 वीडियो को हम लोग कैसे ज्यादा कर सकते हैं, सब कुछ डिटेल से बात करने वाले हैं। उससे पहले day 3 learning about your YT studio analytics। देखिए पहले वाले वीडियोस में हम लोगों ने वॉच टाइम आवर्स और एस्टिमेटेड रेवेन्यू के बारे में बात किए थे। अब हम लोग बात करेंगे Latest published content. अब देखिए पब्लिश का मतलब होता है कि पब्लिश्ड मतलब लोगों के लिए, अब लेटेस्ट का मतलब होता है कि जल्द मतलब 1-2 दिन के अंदर, और कंटेंट का मतलब होता है वीडियो, यानी कि ये सब जो वीडियो आप लोगों ने पब्लिक किया है उसी चीज को यहाँ पे बता रहा है कि रिसेंट के 3 दिन के अंदर जो भी आप लोगों ने वीडियो अपलोड किया है उसी चीज को हम लोग लेटेस्ट कहते हैं। और जो पब्लिश किया यानी कि पब्लिक के लिए जो आप लोगों ने कंटेंट डाला है उसी चीज को मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। अब यहाँ पे भी आप लोगों को कुछ चीजें मिल रहा है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो ग्रीन कलर का मिल रहा है। ये ग्रीन कलर का मतलब होता है मोनिटाइजेशन, ये वीडियो मेरा मोनिटाइज किया गया है। अब देखो यार आप लोगों को डायरेक्टली ग्रीन कलर नहीं मिलेगा, आप लोगों को 4 घंटा 1000 सब्सक्राइबर्स करने के बाद अपने चैनल को मोनिटाइजेशन के लिए अप्लाई करना होगा, यूट्यूब देखेगा, उसके बाद आप लोगों का मोनिटाइजेशन होगा, तब जाके ये ग्रीन डॉलर टिक आएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग देख लो यहाँ पे मिल रहा है, जैसे यहाँ पे 45 मिल रहा है, यहाँ पे 243 मिल रहा है, यहाँ पे 334 मिल रहा है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब है व्यूज। इतना लोगों ने अभी देखा है, 27 मिनट के अंदर मेरा यहाँ पे 45 व्यूज आया है, 2 दिन 13 घंटा के अंदर मेरा यहाँ पे इतना व्यूज आया है, 5 दिन 12 घंटा के अंदर 343 व्यूज आया है, ठीक है। उसके बाद आप लोग देख लो यहाँ पे ये लाइक का ऑप्शन, इस चीज को आप लोगों को पता होगा, ये लाइक का ऑप्शन है। इतना घंटा में मतलब 27 मिनट में 17 लाइक है, 2 दिन के अंदर मेरा यहाँ पे 22 लाइक है एंड 5 दिन के अंदर मेरा यहाँ पे 29 लाइक है। उसके बाद ये जो आप लोगों को बॉक्स मिल रहा है ये है कमेंट, यहाँ पे 4 कमेंट आया है, यहाँ पे 2 कमेंट आया है, यहाँ पे 6 कमेंट आया है, तो कमेंट यहाँ पे आइडेंटिफाई कर रहा है। लेकिन उसके नीचे आप लोग सॉरी उसके साइड में अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे आप लोगों को एक एरो का ऑप्शन मिल रहा है। इस एरो का क्या काम है, सिंपल से इस पर आप लोग क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा views, impression, click through rate, average view duration. अब यहाँ पे सिंपल से दूसरे वीडियो पे भी क्लिक कर लेते हैं, तो देख सकते हो यहाँ पे मिल जाता है आप लोगों को रैंकिंग बाय व्यूज, यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद व्यूज मिल जाता है, उसके बाद इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट मिलता है, उसके बाद एवरेज व्यू ड्यूरेशन मिलता है। अब इसका मतलब क्या होता है, सिंपल सा आप लोग देख लो, व्यूज का मतलब होता है normally views, ranking by views का मतलब होता है कि आप लोगों को 10 वीडियो रिसेंट के 10 वीडियो, सिंपल सा आप लोग इस पर क्लिक कर लेना है और रिसेंट के देख सकते हो यहाँ पे आप लोगों को 10 वीडियो मिल रहा है। अब 10 वीडियो में से आप लोगों को जो अभी डाले हैं रिसेंट में जो वीडियो डाले हैं जिसका हम लोग ये एनालिटिक्स देख रहे हैं, वो मेरा 8 नंबर पे परफॉर्मेंस कर रहा है, 243 व्यूज आया है इतना टाइम है, मतलब ये देख सकते हो 2 दिन 13 घंटा के अंदर इसमें आया है 248। लेकिन सबसे ज्यादा जिसमें व्यूज आया था वो है मिनी ब्लॉग एडिटिंग ट्यूटोरियल। यहाँ पे हम लोग बैक कर लेते हैं। उसके बाद आप लोगों को मिल जाता है इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट, यानी कि आप लोगों के वीडियो पर कितना क्लिक कर रहा है। आप लोगों का लगभग 10-15% यहाँ पे होना चाहिए, लेकिन कितना परसेंट हो रहा है, 4.1% क्लिक थ्रू रेट आ रहा है, यानी कि बहुत ही खराब है। उसके बाद आप लोगों को मिलता है एवरेज व्यू ड्यूरेशन, यहाँ पे 1 मिनट 3 सेकंड मिल रहा है। एवरेज व्यू ड्यूरेशन का मतलब होता है, सिंपल सा अभी मैं यूट्यूब पर आ जाता हूँ, जैसे इस वीडियो को मैंने क्लिक किया, अब यहाँ पे देखते हो आप लोगों को मिल जाता है 6:35 सेकंड का यह वीडियो है। जैसे मैंने देखा 2:45, आपने देखा होगा 3 मिनट का, दूसरा कोई देख रहा है 4 मिनट का, जो नेक्स्ट है वो देख रहा है पूरा पूरी वीडियो का, तो उसी में यूट्यूब एक एवरेज निकालता है कि इतना कोई देख रहा है। अब उसमें जैसे कि नॉर्मली सबको अलग अलग देख रहा है, उसमें एक आप लोगों को परसेंटेज दे देगा कि सब मिला के ज़्यादा से ज़्यादा 2 मिनट या 3 मिनट से देख रहा है। तो उसी प्रकार से ये एवरेज वीडियो ड्यूरेशन काम करता है। यहाँ पे जो आप लोगों को एवरेज वीडियो ड्यूरेशन मिल रहा है वो इस प्रकार से काम करता है। हर एक वीडियो का आप लोगों को यहाँ पे 3-3 ऑप्शन मिलता है। अब वहीं पर अगर आप लोगों को पूरा पूरी एनालिटिक्स देखना है तो इस वीडियो पर क्लिक कर लेना है, फिर आप लोगों को इस पर क्लिक कर लेना है एंड यहाँ पे आप लोगों को पूरा पूरी एनालिटिक्स यहाँ पे मिल जाता है। मतलब इस वीडियो में क्या कमी है, क्या आप लोगों को चेंज करना चाहिए, इसके बारे में शायद आप लोगों को नहीं पता होगा, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि yt studio के बारे में हर एक चीज़ अब आप लोगों को मिलने वाला है। यहाँ पर हम लोग बैक कर लेते हैं। यहाँ पर हम लोग बैक करते हैं बात, यहाँ पे आप लोगों को मिल जाता है लेटेस्ट कमेंट्स। इसका मैं अलग से वीडियो नहीं बनाऊंगा। लेटेस्ट कमेंट मतलब होता है कि हर एक वीडियो में क्या क्या कमेंट आ रहा है वो सब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। लेकिन किसी एक वीडियो का अगर आप लोगों को कमेंट देखना है तो सिंपल से उस वीडियो पर क्लिक कर लेना है, then आप लोगों को नीचे स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पे देखते हो आप लोगों को इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे देखो आप लोगों को कमेंट मिल जाता है। व्यू मोर का यहाँ पे नीचे में आप लोगों को ऑप्शन मिलेगा अगर ज़्यादा कमेंट आएगा, ठीक है। जैसे कि इस पर क्लिक कर लेते हैं एंड देख सकते हो आप लोगों को लेटेस्ट कमेंट का ऑप्शन मिल जाता है। इस पर क्लिक करेंगे तो ऑलरेडी सारा कमेंट आप लोगों को देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे हम लोग बैक कर लेते हैं। अब जैसे यहाँ पे आप लोगों को सिर्फ 3 वीडियो मिल रहा है, 1, 2 और 3। अब इसको आप लोगों को 3 वीडियो तो आप लोगों ने अपलोड नहीं किया होगा, हो सकता है कि आप लोगों ने 20-25 वीडियो अभी तक अपलोड कर दिया है, तो वो 20-25 वीडियो आप लोगों को कहाँ पे मिलेगा, तो देख सकते हो आप लोगों को नीचे में कंटेंट का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आप लोगों को क्लिक कर लेना है एंड देख सकते हो अब आप लोगों को जितने भी वीडियोज है वो सब आप लोग यहाँ पे मिलेगा। एंड सेम वही प्रोसेस है, अगर आप लोगों को कुछ जाना है तो उस पर क्लिक करो एंड पूरा पूरी एनालिटिक्स में जाके आप लोग देखो, ठीक है। तो आज की इस वीडियो पर इतना ही। वैसे आप लोगों को yt studio application का हर एक सेटिंग के बारे में पूरा डिटेल से जानना है तो ऊपर वाला प्लेलिस्ट के हर एक वीडियो देख लो, सब कुछ पता चल जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद एंड thanks for watching.